कुछ रोज़ पहले मैंने कम्युनिटी पोस्ट पर एक पिक्चर डाली थी जिसमें 12 animals की पिक्चर्स थी और वो Chinese astrology से रिलेटेड थी, और मैंने ये बताया था कि एज़ पर दीज animals मेरे लिए जो एनिमल है वो है Horse, यानी मैं किस साल में पैदा हुई हूँ वो साल बिलोंग करता था Horse को, राइट? तो मैंने पूछा था आप सबसे आपका कौन सा एनिमल है और बेस्ड ऑन Chinese astrology आप कौन से एनिमल के साथ रेजोनेट करते हैं और क्या आप चाहते हैं कि मैं एक सीरीज़ लेकर आऊँ जिसमें Chinese astrology की बात हो। और आप में से बहुत सारे लोगों ने अपने अपने animals को रिलेट किया और कहा yes we are definitely waiting for it. तो आज वाली जो वीडियो है मैं किसी एक पर्टिकुलर एनिमल की बात नहीं करूँगी। आज की वीडियो एक तरह से एक, अ, इंफॉर्मेटिव वीडियो कहनी चाहिए कि आपको समझ में तो आए कि जो आप मेरे साथ इस सीरीज़ में जुड़ने वाले हैं जिसमें कि 12 एपिसोड्स होंगे और 12 animals की हम बात करेंगे, यानी आप में या आपके परिवार में कोई ना कोई किसी ना किसी एनिमल से रिलेटेड होगा। तो ये क्या बात करती है Chinese astrology, बड़ी ही कमाल की, बड़ी ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही, आ, मुझे, मुझे बहुत, आ, आ, अच्छा लगा पढ़ के इसके बारे में। और जब मैंने देखा कि इतनी सारी चीज़ें रेजोनेट करती हैं तो आप सबके साथ मुझे ज़रूर शेयर करना चाहिए। और ये भी एक आस्पेक्ट है, कहते हैं ना स्पिरिचुअलिटी के सब तरह से अलग-अलग आस्पेक्ट है, तो ये एक आस्पेक्ट है कि हम अपने आप को किस एनिमल के फॉर्म में देखते हैं और कितना रिलेट करते हैं और किस एलिमेंट से देखते हैं। तो इस वाले वीडियो में आपको एक बेसिक जानकारी मिलेगी और उस जानकारी से आगे जो सीरीज चलेंगी वो सब उस तरह से चलाएंगे। चिंता नहीं करिए, आप कहेंगे मैम बचे हुए अल्फ़ाबेट कहाँ गए, बहुत कम बचे हैं, मैं उनको साइमल्टेनियसली लेकर ख़त्म कर दूंगी, क्योंकि अब जो अल्फ़ाबेट्स बचे हैं, I think जो लेटर्स बचे हैं उनसे बहुत सारे, अ, मासेस में नाम नहीं है, तो मुझे लगा कि मैं कुछ और ऐसा लेकर आऊँ जिससे हम सब वापस से एक साथ जुड़ पाएँ चीज़ों को लेते हुए। I'm a mother, teacher, guide and a friend, and these are my life lessons. I'm Dr. Neeti Kaushik and welcome to my channel Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik. चलिए जी, तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि ये Chinese astrology किस चीज़ पे बेस्ड है, किस चीज़ की बात करती है। अंडर Chinese astrology 12 animals को लिया गया है। कौन से हैं ये 12 animals? ये animals हैं rat, ox, tiger, rabbit, dragon, snake, horse, goat, monkey, rooster, dog and pig. हर एक एनिमल को एक पूरा साल दिया जाता है, तो इसलिए that means हर एक एनिमल के अंडर बहुत सारे साल आते हैं और 12 साल बाद वो, वो साइकिल दोहराई जाती है, राइट? तो जैसे कि अगर हम बात करें मेरे बर्थ ईयर की जो कि 1966 है, तो उसका बर्थ ईयर के हिसाब से एनिमल है Horse. तो अगर आपका 1990 में भी बॉर्न है आप, आपका बर्थ है, तो भी Horse आपका है। इस तरह से हर 12 साल बाद जब वो सेम एनिमल रिपीट होगा तो वो आपका बर्थ ईयर और बर्थ ईयर से रिलेटेड वो एनिमल होगा। Chinese astrology में जो प्रेडिक्शंस होती हैं ना, वो साल की होती है, मतलब year to year to year prediction होती है। जैसे हम numerology में जनरली क्या करते हैं, हम बर्थ नंबर और डेस्टिनी नंबर देखते हैं या फिर हम ईयर नंबर का टोटल देखते हैं और फिर हम प्रेडिक्शन करते हैं। तो चाइनीज़ वाली जो astrology है उसमें ईयर टू ईयर करते हैं, यानी ये वाला पर्टिकुलर साल किस एनिमल के नाम है, वो उस एनिमल के नाम के होने के नाते क्या-क्या बेटर चीज़ें होने वाली हैं, किन एरियाज़ में उसको परेशानी हो सकती है, कैसे लोग हैं जिनके साथ उनका वास्ता अच्छा रहेगा, इस तरह की हम बातें देखते हैं। ये सब हम Chinese astrology में देखते हैं। इसके अलावा एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ ये आती है कि Chinese astrology में हम fiveelements की भी बात करते हैं। अब एलिमेंट्स पे आए उससे पहले एक छोटी सी अनाउंसमेंट। मेरा नेक्स्ट वर्कशॉप जो कि पिछली वीडियो से रिलेटेड था वो सिजिल्स के ऊपर था। सिजिल्स या सिगिल्स, सिंबल्स, वो सिंबल्स जो आपने अक्सर देखे होंगे, बहुत सारे लोग उनको प्रिंट आउट निकाल के यूज़ करते हैं, बहुत सारे लोग अपने हाथ पे बनाते हैं, बहुत सारे लोग बने बनाए लेकर आते हैं और उसके बाद अपनी इंटेंशंस देते हैं या उनको यूज़ करते हैं। इस बार की वर्कशॉप थोड़ी डिफरेंट होने वाली है क्योंकि इस बार की वर्कशॉप में मैं आपसे आपके सिजिल्स बनवाऊंगी। वो यूनिक होंगे, वो ऐसे नहीं होंगे कि कहीं पे भी मिल जाए, यानी आपको कहीं से मिला और आपने प्रिंट किया और बन गया, नहीं, वो आपका फ्लेवर होगा, आपकी इंटेंशन होगी, आपके द्वारा लिखित होंगे, आपके द्वारा रचित होंगे। यानी लिखेंगे भी आप, सोचेंगे भी आप, इंटेंशन भी आप देंगे, उसको ड्रॉ भी आप करेंगे और उसको ड्रॉ करके उसमें से क्या सत निकालना है वो भी आप करेंगे, किस एरिया में यूज़ करना है वो भी आप ही देखेंगे। अबंडेंस के एरिया में, वेल्थ के एरिया में, मनी के एरिया में, किस एरिया में आपको यूज़ करना है वो सारी चीज़ें आप ही को सिलेक्ट करनी है। तो उस वर्कशॉप, क्योंकि ये वाली जो वर्कशॉप होने वाली है ये रिकॉर्डेड नहीं होगी, तो रिकॉर्डेड हो भी नहीं सकती because मुझे आपको हैंड होल्ड करना है ना, गाइड करना है। तो ये वर्कशॉप होने वाली है live workshop with limited number of people, और उन सब के साथ में हम, अ, थर्टीन्थ को करेंगे क्योंकि 14 तारीख को न्यू मून है। और जब न्यू मून आता है ना तो new moon is for new beginnings, new, new things that we incorporate in our life. हम हमेशा करते हैं ना बात, तो इसलिए नया जब न्यू मून का टाइम स्टार्ट होगा, अमावस से पूर्णमासी की तरफ जब हम बढ़ेंगे तो हम क्या, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो अपनी लाइफ में इंटेंट करते हैं, हम उनसे रिलेटेड इस सिजिल्स को बनाने की एक्टिविटी करेंगे। कौन से कलर यूज़ करना है, कैसे लिखना है, क्या बनाना है, क्या एनर्जी डालनी है, इंटेंशन क्या करनी है, वो सारी चीज़ें इसमें कवर होंगी। तो अगर आपको लगता है कि आप आना चाहते हैं तो first come first serve basis पे होगी। एग्जैक्टली नंबर पहुंचते ही मैं बंद कर दूंगी, मैं एक्स्ट्रा नहीं ले पाऊंगी, उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। फिर से रिपीट कर सकती हूँ, लेकिन फ़िलहाल इसमें एक नंबर फिक्स्ड ही नंबर रहेगा। So in that case if you are interested, आप प्लीज़।